जे हैं, आज हम आपको एक चूली की कटिंग बताएंगे, शोजी भूत मीया है या जाता है, यह विपूली तो ये तो या पैंट कुछ भी अगर हमें कट करना है आमें अच्छा मिशेमेंट आना चाहिए एक अच्छाát जब तक đến 44 बॉल और अब हैसे लिए तो सबसे पहले अविए जो कपड़ा होगा अपना जो चुरी का पड़ा है 2 मीटर है 1 मीटर उसको इस तरह से फॉल्ड कर लेंगे यह नीचे का भाग है यह नीचे का बाग कि पूरा मिलाकर इसको पूरा अरेव बाला भाग को इसको ठाइब अब सब सब पहले हमें नीचे से शुरू करना न तो इसके बाद यहां से आप सीधा निशान लगा लेंगे नीचे और एक इंच फोल्ड करने के लिए देंगे अभी आप परकी तरफ को पुरा निशान लेता हुए रहेंगे आप अब हमें क्या करना यहां पर गेदरिंग जो शुली होता ना बहुत सारा इखटा निशे का बाग में तो उसके लिए हम देना है आट इंच भी आप दे सकते हो तस भी दे सकते हो बारा भी दे सकते हो लेकिन मैं इसमें तस इंच दूगा तोब दस पर एक निशान लगा इसके लिए करेंगे भावने स्पेल की मदब से यहां सीधा इक लिश्तान देए कि अब आमें क्रोच का निशाम देना है जो इसके कई तरीके से देते हैं तो अलग लिए बढ़का करकर होताई पर इसमें आपको प्लस करेंगे यह हमारा जो यह निशान हो गया यह ताइस का निशान हो गया यानी प्रांट का इसका हमें हमारी जो रान है वह हमारी पेवी सिंच है तो वक्रम के लिए तुटिट विए तो इसका निशान करों अचमा है और को रान के लिए तो यह निशान अच्छा नहीं है इसको भी हम फीचा करेंगे इसको यह जो निशान निशान है इसको तो यहां का जो राउंड है तो शीच्टीन का एक निशान दे देंगे उसके बाद में एक इंच लूसिंगे लिए यह अपना नाप्यों पर होता है यह जो नाप है में उसमें एक इंच का लग से लूसिंग देता हूं तो यहां से यहां तक सीधा रखेंगे इतना यह जो बाग है कि ना ने चुरी डालना होता कि आप उसके हैं डरा ज़सकते हो आपको शबल और से नापको इसकुदे को सीधा करना होगा इस तरह से यह फिक्स मार्क एं यह इनको सीधा करना होगा अब उपर आणे यहां से देखिएं इसी मदब्से काुखा कितर से शैट में इस लेगों, इदर से शैटनी करेंगे किसी देखिए यहां से शेप्टे रही ने बढ़ी अपर आ रहते हैं इसका बेश्ट का निशांब आएंगे तो हमारा जो वेस्ट का मार करना है तो हमारा जो वेस्ट है पर हमारा ही पर है जोटाई बाग करेंगे तो यहां रहें चुप आप निशांदे देंगे इसके बाद में एक एलिस्कौइड की मदद से सीधा कर लेंगे इसके बाद हमें यहां से कटिंग करना होगा यहां से आदा इंच का मार्जिंग देने के बाद में यह कट करेंगे और यह एलिस्कौइड की बाद से यहां पर मोहां सबस्कूंत्ता की मदभ सेये ओंवा ताथ शेयप देघेंगे ने थाने एक दो पर डौर्ण की होगा तर तब आप लोगारी अर्ण लेतो थे आपक खाट कर देखने की का नहीं यहां तीण्वर्ण की मालत पूरे निशान लगा लिए हैं एक इंच के इसाब से हमें ये कट करना होगा एक इंच मार्जिन देने के बाद में इसको पुरा कट करेंगे तो कट करने के लिए हमें यहां से अब यह हमारा कट हो गया आप का भी देखना है यहां पर कुछ पीज कमाएगा आप करेंगे फोल्ड करके रख लेके कट करने कि यहां यहां से कप्ड़े को फोल्ड करके रख लेके यहां मुशा देख लेके इदर है तो इंच पे हैं यहां से एल स्कॉयर की मदद से सीज़ा पर देंगे उसके बाद यह की जोईट है जोईट को भी हम कट कर लेंगे अब यह हमारा कोई रोड बाकी है रहा हम यहां भी कट करनें के बाद अब हमें की मदद से पुरा जोईट को लगाना है is कि यहाँ में पार निचाले यहां पे जूल को बाहर निकालेंगे और इस तरह दे लगा लेंगे तो थोड़ा पढ़ गया है कमरा या को ही मुश्किल लेगे आप इस तरह दो पूरा इसीन करके इसको कट लेंगे पार क्या करेंगे यहां पेस को कट लगा लेंगे करेंगे और इसको जब हम बिछाते हैं करने से पहले कपड़े को दो फोल होता है कि यह दर्चे से भी चाना है कपड़े को सबसे पहले इसके बाद में इसको कट करने के बाद हमें ड्रेसिंग वीज की मदब से इसमें फोरा जिस यह जो शान है तरह देना है इस तरह दे गोड़ा देना है दूसरी साइब में भी आए या फिर आप देखना पका चुरी कितना प्यारा आएगा इस तरह देखना आप निशान दे जेंगे